Guys, welcome to JKSSB ADDA 614। तो हमारा कंप्यूटर की लेक्चर सीरीज चल रही है। इंटरनेट वाला पोर्शन और ईमेल वाला पोर्शन कंप्लीट हो चुका है। उसके एमसीक्यूज़ भी करवा दिए थे कुछ मैंने। तो सिलेबस कंप्लीट होने के बाद बाकी भी फिर ओवरऑल कर लेंगे डिस्कस एमसीक्यूज़। तो आज का टॉपिक है हमारा hardware. तो hardware को स्टार्ट करता हूँ फिर मैं आपका। Hardware क्या होता है? Hardware वो इक्विपमेंट्स होते हैं जिनको आप टच कर सकते हैं कंप्यूटर के पार्ट, वो कंप्यूटर के पार्ट जिनको आप टच कर सकते हैं। तो जैसे आपके घर पे कंप्यूटर है तो आपका उसका मोनीटर वगैरह, सीपीयू वगैरह, वो उसका hardware वाला पोर्शन हो गया। अब hardware के अंदर हमारे पास क्या क्या आता है? हमारे पास आते हैं input devices, processing devices, output devices और स्टोरेज डिवाइसेस। ठीक, इनपुट डिवाइसेस जिससे हम डेटा को फीड करेंगे कंप्यूटर के अंदर, प्रोसेसिंग वो जो कि डाटा को मैनिपुलेट करेगा, आउटपुट वो जिसे डाटा हमें शो होगा, और स्टोरेज वो जिसके अंदर डाटा को स्टोर किया जाएगा। तो आगे फर्दर मूव करता हूँ मैं। यहाँ पे हमारे पास input devices, processing devices, output devices, storage devices की लिस्ट है। मेक श्योर आप इनको लर्न कर लें, क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चन डायरेक्टली आ जाता है कि इसमें से कौन सा डिवाइस इनपुट है, कौन सा डिवाइस इनपुट नहीं है, कौन सा डिवाइस प्रोसेसिंग है, कौन सा नहीं है, कौन सा डिवाइस आउटपुट है, कौन सा नहीं है। डायरेक्टली एक ना एक क्वेश्चन 101% आएगा। तो मेक श्योर आप इन सभी को लर्न कर लें। मैं इंडिविजुअली सभी को डिस्कस करूंगा, बट मेक श्योर आप इस लिस्ट को ही लर्न कर लें, तो आपका एटलीस्ट एक से दो क्वेश्चन ईजिली आप अटैम्प्ट कर पाएंगे। चलें आगे। तो इनपुट डिवाइसेस ही ले रहा हूँ पहले मैं आपके। पहला है कीबोर्ड। कीबोर्ड वो इनपुट डिवाइस है जिससे आप डाटा को कंप्यूटर के अंदर फीड करते हैं। तो कीबोर्ड जो है इसको यूज़ किया जाता है, किस किस इसको की कीबोर्ड को डेवलप किसने किया था ये नाम याद कर लेना, Christopher Latham Sholes. Christopher Latham Sholes आइए आगे। तो कीबोर्ड के ऊपर कीज़ कितनी होती हैं वो डिपेंड करता है कि कीबोर्ड कौन सा है। 78 भी हो सकती हैं, 83 भी हो सकती हैं, 84 भी हो सकती हैं, 86 भी हो सकती हैं, 101, 102, 104, 105, 108 और 109 भी हो सकती हैं। अब कीबोर्ड का लेआउट, तो डिफरेंट तरह के कीबोर्ड हो सकते हैं, अजर्टी, ड्वोरैक और उसके बाद क्वर्टी कीबोर्ड हो सकता है। सबसे कॉमनली यूज्ड क्वर्टी होता है, याद रखिएगा इसको, ये इंपॉर्टेंट बन जाएगा। सबसे कॉमनली यूज्ड कीबोर्ड है क्वर्टी। और उसके बाद सबसे फास्टेस्ट लेआउट टाइपिंग कौन सा है हमारा, ड्वोरैक। ठीक, ये इंपॉर्टेंट बन जाएंगे हमारे आपके। तो नेक्स्ट अगर मैं चलूँ तो उसके बाद ये भी बोल सकते हैं आपको कि ड्वोरैक, क्वर्टी और एजर्टी किस चीज़ के टाइप्स हैं, तो वो याद रखना है कीबोर्ड की टाइप्स हैं, ठीक है। अब कीबोर्ड के ऊपर डिफरेंट तरह की कीज़ होती हैं हमारी। पहले तो अल्फ़ाबेट कीज़ होती हैं हमारे, इसके ऊपर अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए से लेके जेड तक। उसके बाद नंबर कीज़ होती हैं one zero to nine, zero है one two three four five six seven eight nine. Function keys होती हैं हमारी एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक, याद रखना कहाँ तक होती है, एफ ट्वेल्व तक हो सकती हैं। उसके बाद कुछ मॉडिफायर कीज़ होती हैं हमारी। मॉडिफायर कीज़ होती हैं हमारी कंट्रोल, ऑल्ट, शिफ्ट, उसके बाद हमारी यहाँ पे फंक्शन की है। आ, इनको मॉडिफायर की होती है, जब आप इनको दबाओगे तो कुछ स्पेसिफिकली शो नहीं होगा आपको, ठीक, स्क्रीन के ऊपर। तो याद रखना मॉडिफायर की पे अपने बोल सकते हैं कि इनमें से कौन सी मॉडिफायर की है या कौन सी मॉडिफायर की नहीं है, तो उसको याद रख लेना, ठीक। नेक्स्ट हमारे पास टॉगल कीज़ होती हैं। तो टॉगल कीज़ में हमारे पास आती हैं कैप्स लॉक, नम लॉक या स्क्रॉल लॉक, इंसर्ट। तो क्या करती हैं ये स्टेट चेंज कर लेती हैं। जैसे सपोज़ कैप्स लॉक दबाओगे तो आप आपका स्मॉल से कैपिटल में चला जाएगा, कुछ इस तरह से। तो स्टेट चेंज हो तो टॉगल कीज़ आ जाती है। और नेविगेशन की जो है उनको यूज़ किया जाता है एक पेज से दूसरे पेज में मूव करने में। इसमें हमारे पास आ जाती हैं arrow keys, page up, page down, home and ये सब कुछ आ गया। उसके बाद आती है हमारी स्पेस बार की। स्पेस बार की सबसे लंबी की होती है, पेपर पूछ सकते हैं सबसे लंबी की कौन सी होती है, स्पेस बार होती है। टैब की जो होती है उसको यूज़ किया जाता है कर्सर को मूव करने के लिए एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन में। सारी याद रखना, पेपर में क्वेश्चन बन सकता है कौन सी की जो है किसके लिए यूज़ होती है। टैब की को यूज़ किया जाता है किसके लिए, कर्सर को मूव करने के लिए एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पे। एस्केप की को यूज़ किया जाता है एग्जिट करने के लिए। P R T S C ये किसके स्क्रीनशॉट के लिए, स्क्रीन इमेज जो स्क्रीनशॉट आप लेती हैं उसके लिए यूज़ किया जाता है। एंटर की किसके लिए यूज़ किया जाता है, कर्सर को दूसरी लाइन में मूव कराना हो तो। अगर आप टाइपिंग वगैरह करते होगे तो जैसे एंटर की दबाएं तो नेक्स्ट लाइन हमारी स्टार्ट हो जाती है। तो ये कुछ चीज़ें हैं वो याद, इनको याद कर लीजिएगा। और साथ में आप लोग इसके नोट्स हैंडमेड बनाते जाइए, कोशिश कीजिए थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में नोट्स बनाएं, क्योंकि उससे क्या होगा आपको जब आप रिवाइज़ करेंगे तो उसको ईज़िली रिवाइज़ कर पाएंगे। पीडीएफ वगैरह जो होगी उससे मेमोराइज़ करना या लर्न करना बहुत हार्ड हो जाता है आपका, तो इसलिए याद रखिएगा, ठीक। आगे चलते हैं हम माउस पे। तो माउस का डेवलपर कौन है, make sure to learn this, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डोगलस एंगलबार्ट। ये रिसेंटली किसी एग्जाम में भी आया था, एक्चुअली मुझे याद नहीं है पर आया था। तो पॉइंटिंग डिवाइस है, इसको पॉइंटिंग, क्लिकिंग या ड्रैगिंग से आप इसको मूव कर सकते हैं। और याद रखना है कौन से प्लेटफॉर्म पे मूव करता है, G U I graphic user interface, याद रखना है जी you I platform पे वर्क करता है। चलिए आगे।
नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा माउस। डिफरेंट तरह के होते हैं हमारे, सॉरी इसके लिए मैकेनिकल माउस होता है, इसके अंदर एक बॉल होती है मूवमेंट के लिए। अगर आपने देखोगे पहले माउस आता है उसके नीचे बॉल ही लगी होती थी। उसके बाद एक होता है हमारे पास ऑप्टिकल माउस, उसके अंदर एलईडी सेंसर होता है पॉइंटिंग के लिए, और एक वायरलेस माउस होता है वो रेडियो वेव्स के थ्रू आपका कम्युनिकेट करता है, तो याद रखिएगा। आ गया हमारा O C R, optical character recognition. तो ये क्या करेगा, ये आपको आ, कोई भी करेक्टर जो आपने टाइप किया होगा या हैंड रिटन होगा उसको ईजिली रीड करने में मदद कर देता है। कौन? O C R, optical character recognition. Next होता है O M R. O M R sheets वगैरह भी होती हैं, आप लोग एग्ज़ाम वगैरह देते हो उसमें, तो ये बड़ा पॉपुलर है ऑब्जेक्टिव टेस्ट के लिए। तो ये एग्ज़ाम इवेल्युएशन के लिए यूज़ होता है, ऑफिशियल फॉर्म के लिए होता है, और उसके बाद लॉटरी टिकट। तो इनके मेक श्योर you remember इनके जो है फुल फॉर्म भी लर्न कर ले और किसके लिए कौन यूज़ हो रहा है याद रखना। ओ एम आर तो भी recently panchayat account assistant exam में आया भी था क्वेश्चन। एम आई सी आर की बात करें तो M I C R magnetic ink character recognition, ये बैंक्स वगैरह में यूज़ किया जाता है, चेक वगैरह उसके लिए। तो M I S M I C R code होता है आपका, नाइन डिजिट कोड होता है, तो उसमें सिटी होता है, पहले तीन डिजिट्स आपके सिटी डिनोट करते हैं, बीच वाले तीन बैंक और लास्ट वाले तीन ब्रांच। तो ये चेक भी होता है, इसको चेक को आइडेंटिफाई वगैरह करने के लिए यूज़ किया जाता है। एम आई सी आर की फॉर्म लर्न कर लेना, ओ एम आर की कर लेना, ओ सी आर की कर लेना ध्यान से। अब आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट होता है बार कोड रीडर। तो बी सी आर की फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, B C R stand for bar code reader. तो इसको हम प्रिंट स्कैनर या पी ओ एस भी कहते हैं, पॉइंट ऑफ सेल। ये small wireless hand held device होता है और ये किसी भी चीज़ का प्रोडक्ट जो है उसको स्कैन कर सकता है। तेरह डिजिट का कोड होता है, याद रखना। बार कोड रीडर में कितने डिजिट का कोड होता है? तेरह डिजिट का कोड होता है। आपने देखा होगा मशीन होती है, कहीं पे आप गए होगे ख़रीदने तो आवाज़ आती है, डोंट टेक इट टू, ऐसे आवाज़ आती है, वो स्कैन करते हैं किसी भी चीज़ के पीछे बार कोड बना होता है, तो उससे वो फिर उसके रिलेटेड डिटेल्स वगैरह जो होती हैं वो पता चल जाती हैं। नेक्स्ट होता है क्यू आर कोड। तो क्यू आर कोड आप लोग गूगल पे वगैरह यूज़ करते होंगे तो उससे चलता होगा। तो क्यू आर की फुल फॉर्म क्या होती है? क्विक रिस्पॉन्स। ये यूज़ किया जाता है आपका, इसमें ब्लैक और वाइट स्क्वायर्स होते हैं जिनको डिफरेंट पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है और इसकी रीडेबिलिटी बड़ी फास्ट है। नेक्स्ट जॉयस्टिक। तो इसमें क्यू आर कोड जो है वो इनपुट डिवाइस नहीं है, क्यू आर कोड जस्ट होता है इसलिए बता रहा हूँ। तो बार कोड रीडर होता है डिवाइस, और क्यू क्यू आर जो है वो इनपुट डिवाइस है हमारा, ठीक। जॉयस्टिक की बात करूँ मैं अगर, तो जॉयस्टिक क्या है, एक पॉइंटिंग डिवाइस है, गेम्स वगैरह खेलने के लिए यूज़ किया जाता है, ये भी इनपुट डिवाइस है, ठीक। चलें आगे। Next light pen. Light pen एक पॉइंटिंग डिवाइस है जिसको हम स्क्रीन के ऊपर कुछ भी लिखने वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं।
क्लियर? स्क्रीन के ऊपर कोई फिगर ड्रॉ करनी हो तो भी लाइट पेन से बन जाती है वो। स्टाइलस, स्टाइलस पहले मोबाइल के साथ आते थे, अभी भी आते हैं मेरे ख्याल से। डिवाइस होता है उससे आप लिख सकते हैं मोबाइल के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर। तो इसको यूज़ किया जाता है, प्रोजेक्टर पे भी यूज़ किया जाता है मूवमेंट के लिए। वेब कैम, पेपर में पूछ सकते हैं वेब कैम कौन सा डिवाइस है, तो याद रखना वेब कैम इनपुट डिवाइस है। स्टाइलस कौन सा डिवाइस है, स्टाइलस इनपुट डिवाइस है। लाइट पेन कौन सा डिवाइस है, लाइट पेन इनपुट डिवाइस है। वेब कैम जो है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है, वीडियो कॉलिंग के लिए यूज़ किया जाता है। टच स्क्रीन की बात करूँ तो आप सभी के हाथ में टच स्क्रीन मोबाइल है ही है, तो ये वो स्क्रीन है जिसकी आप कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म कर सकते हैं जस्ट टच करके। स्टाइलस, स्टाइलस नहीं है तो उंगली के साथ या थंब के साथ लगा के आप कर सकते हैं। तो touch screen example of input device. Touch pad, touch pad एक फ्लैट सरफेस होता है जो कि जिसको टच करते हैं लैपटॉप वगैरह पे, लैपटॉप वगैरह पे होता है ना, फिंगर वगैरह आप करते हैं मूव, तो इट वर्क्स लाइक माउस, तो उससे तो वो टच पैड आ गया, आपका इनपुट डिवाइस है। बायोमेट्रिक, तो बायोमेट्रिक यहाँ पे थोड़ा सा क्लियरली दिख रहा नहीं है, सॉरी फॉर that. बायोमेट्रिक जो है इसको सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए किया जाता है। एग्ज़ाम देने जाओगे अगर आपका कंप्यूटर वगैरह पे एग्ज़ाम होगा आपका, तो उस पर क्या होगा, आप जाते हो तो पहले अटेंडेंस होती है, वो किस तरह से होती है, आपका बायोमेट्रिक ले जाते हैं आपके डेटे के थंब इंप्रेशन और something like finger thumb eyes वगैरह का ली जाती हैं, तो उससे क्या होता है आपकी आइडेंटिफिकेशन वगैरह हो सकती है। तो यहाँ पे आधार कार्ड वगैरह बनाए होंगे तो भी आपके बायोमेट्रिक हुए होंगे, और अभी जो हेल्थ स्कीम चल रही है गवर्नमेंट की उसमें भी बायोमेट्रिक ही हो रहा है। तो याद रखिएगा बायोमेट्रिक इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट माइक्रोफोन की बात करते हैं। माइक्रोफोन को यूज़ किया जाता है ऑडियो वगैरह डालने के लिए कंप्यूटर के अंदर, ठीक। नेक्स्ट स्कैनर की बात करते हैं। स्कैनर की जो है इसको यूज़ किया जाता है हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी बनाने के लिए। अब आप देखे होंगे कि साइबर कैफ़े वगैरह गए होंगे जो स्कैन करती हैं, आपके पेज पे लिखा हुआ चीज़ जो है वो कंप्यूटर पे चली जाएगी। तो स्कैनर दो तरह का होता है कि हैंड हेल्ड और एक फ्लैट बेड स्कैनर होता है। एक track ball, track ball device है, इसमें बॉल होती है जो रोलर की तरह काम करती है फिंगर के साथ, और फिर वो पॉइंट करेगी चीज़ों को। तो याद रखना, इतना याद रख लेना कि ट्रैक बॉल जो है वो इनपुट डिवाइस है। क्लियर। आगे हमारे आ जाते हैं बच्चे प्रोसेसिंग डिवाइसेस। प्रोसेसिंग डिवाइस जो है वो प्रोसेस करेंगे, आपने डाटा को डाल दिया, आगे वो डाटा की प्रोसेसिंग होगी और को, को, कौन, कौन करेगा, हमारा प्रोसेसिंग डिवाइस करेंगे। प्रोसेसिंग डिवाइस में हमारे पास आया था हमारा C P U, A L U, C U, हमारा मदरबोर्ड, हमारा G P U, RAM, ROM. RAM ROM को थोड़ा और डिटेल से डिस्कस किया जाएगा। मैंने हार्डवेयर स्टार्ट किया है आपका, सॉफ्टवेयर में अच्छी तरह से डिस्कस करूँगा। सी पी यू की बात करूँ, full form central processing unit, बड़ा बड़ा ईजी है। इसको कंप्यूटर का ब्रेन बोला जाता है, माइक्रो प्रोसेसर भी बोला जाता है। याद रखना पेपर में आ सकता है ब्रेन किसको बोला जाता है, सी पी यू को बोला जाता है। कंप्यूटर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, प्रोसेसिंग सारी यही करता है। ए एल यू की बात करते हैं, ए एल यू की फुल फॉर्म याद कर लेना, अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, ठीक। और ये मैथमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशन करता है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन वगैरह सब कुछ यही करेगा।
नेक्स्ट होता है कंट्रोल यूनिट सी यू. इसका काम क्या होता है? इंस्ट्रक्शन को ट्रांसफ़र करना एक पार्ट कंप्यूटर के एक पार्ट से कंप्यूटर के दूसरे पार्ट पे। नेक्स्ट सी यू जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है, ये कंप्यूटर के सारे ऑपरेशन, प्रोसेसर के सारे के सारे ऑपरेशन को ये कंट्रोल करता है। दुनिया का दुनिया का पहला सीपीयू कौन सा था? इंटेल 4004, याद रख लेना इसको भी। और स्पीड जो होता है प्रोसेसर की वो हर्ट्ज़ में मेजर की जाती है और आजकल तो गीगा हर्ट्ज़ में भी की जाती है। नेक्स्ट अगर आपको दिख रहा होगा, next was our motherboard. Motherboard is PCB. PCB की फॉर्म में अच्छी तरह से याद कर लेना, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड या लॉजिक बोर्ड होता है या सिस्टम बोर्ड होता है, और सबसे इसेंशियल पार्ट होता है कंप्यूटर का मदरबोर्ड। मदरबोर्ड के अंदर सीपीयू आपका आ जाता है, आपकी मेमोरी चिप आ जाती है, डिफरेंट पोर्ट, डिफरेंट तरह के पोर्ट आ जाते हैं, स्लॉट्स वगैरह आ जाते हैं, और ये ज़रूरी है कंप्यूटर की वर्किंग के लिए। दो तरह के यहाँ पे आपको मदरबोर्ड बताए हुए हैं, एक होता है ए टी एडवांस टेक्नोलॉजी और ए टी एक्स, जहाँ कहीं एक्स दिख जाए तो एक्स स्टैंड फॉर एक्सटेंडेड, ठीक। नेक्स्ट रैम, रैम की फॉर्म रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये सॉफ्टवेयर में ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करूँगा। यहाँ पे जस्ट इसको एज प्रोसेसिंग आपके डिवाइस है उसी के उसके टाइप पे डिस्कस किया जाता है। तो रैम की फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और ये जो हमने करंटली डाटा एग्जीक्यूट किया उसके लिए यूज़ किया जाता है। और ROM is read only memory, ये बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम को स्टोर करने के लिए किया जाता है। बी आई ओ एस की फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा, very very important. G P U graphic processing unit, ये सिंगल चिप प्रोसेसर होता है और इसको यूज़ किया जाता है किसके लिए? परफॉर्मेंस के लिए, वीडियोस और ग्राफिक्स के लिए। सॉरी थोड़ी सी लंबी वीडियो बन गई आज की, मैं इसको यहीं पे कर रहा हूँ स्टॉप। कल स्टार्ट डिस्कस करूँगा आपके साथ आउटपुट डिवाइसेस, और एक और रह गया हमारा पोर्शन, रुक जाइए एक मिनट। आउटपुट डिवाइसेस और स्टोरेज डिवाइसेस रह गए, इनको कल डिस्कस करूँगा। हार्डवेयर पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा आपका, तीसरे दिन उसके एमसीक्यू चलेंगे और नेक्स्ट उसके बाद सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो जाएगा। मैं जो भी करा रहा हूँ बहुत डिटेल में करा रहा हूँ, आई एम डैम श्योर इसके बाहर से कुछ नहीं आएगा। बाकी जो रही सही कसर है वो एमसीक्यू में निकाल लेंगे। आप अच्छी तरह से इसके हैंडमेड नोट्स बनाते जाइए। Okay, thank you so much.